कांग्रेस की अहम बैठक, संसद सत्र को लेकर कांग्रेस की यह बैठक होगी। सरकार को घेरने की तैयारी में है कांग्रेस, तो आज कांग्रेस की यह अहम बैठक होने जा रही है। संसद सत्र को लेकर ये कांग्रेस की अहम बैठक है, सरकार को घेरने की तैयारी में है कांग्रेस। वही सोनिया गांधी के घर पे ये बैठक होगी। इस वक्त की बड़ी और अहम अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां आज कांग्रेस की यह अहम बैठक होने जा रही है। तो वही संसद सत्र को लेकर कांग्रेस की यह अहम बैठक है जो कि सोनिया गांधी के घर पे ही होगी। सरकार को घेरने की पूरी तैयारी में है कांग्रेस और सोनिया गांधी के घर पे यह अहम बैठक होने जा रही है। तो कांग्रेस की ये अहम बैठक है जो कि आज की जाएगी। संसद सत्र को लेकर ये कांग्रेस की बैठक है, सरकार को घेरने की तैयारी में कांग्रेस है और इस बैठक में यहाँ पर रणनीति तैयार की जाएगी कि क्या कुछ ऐसे अहम मुद्दे होंगे, किन मुद्दों को लेकर यहाँ पर सरकार को, केंद्र को घेरने की कोशिश की जाएगी। तो पूरी तरह से यहाँ पर रणनीति तैयार की जाएगी जो कि आज ये अहम बैठक सोनिया गांधी के घर पे होने वाली है। तो आपको बता दें कि संसद सत्र को लेकर ये कांग्रेस की अहम बैठक है जो कि सोनिया गांधी के घर पर की जाएगी। आज कांग्रेस की ये अहम बैठक है जो कि सोनिया गांधी के घर पर संपन्न की जाएगी और संसद सत्र को लेकर कांग्रेस की बैठक है। सरकार को घेरने की तैयारी में कांग्रेस है, जिसकी तैयारियां सोनिया गांधी के घर पर की जाएंगी। बैठक की जाएगी, चर्चा की जाएगी। इस बैठक में कई ऐसे अहम मुद्दे होंगे जिनको लेकर चर्चा की जाएगी और जिसको घेरने की, जिन मुद्दों को लेकर सरकार को घेरने की तैयारी है वो भी चर्चा में रहेगा। हमारे साथ संवाददाता केशव मोहन मिश्रा बने हुए हैं। केशव, आज कांग्रेस की यह अहम बैठक होनी है और संसद सत्र को लेकर बैठक की जाएगी जो कि सोनिया गांधी के घर पे संपन्न होगी।
देखिए, बिल्कुल संसद में सत्र की एक बार फिर से शुरुआत होनी है। ऐसे में सरकार को कैसे घेरा जाए, किन मुद्दों को इस बार संसद भवन में उठाया जाए, इन तमाम मुद्दों को लेकर आज कांग्रेस पार्टी बैठक करने जा रही है। इस बात पर मंथन किया जाएगा कि आखिरकार किस तरीके से संसद के सत्र में विपक्ष अपनी भूमिका को निभाए, क्योंकि अगर हम पिछले चुनाव की अगर हम पिछले सत्र की बात करें तो पिछले सत्र में जहां महंगाई का मुद्दा था, महंगाई के मुद्दे पर लगातार सरकार को घेरने की कोशिश कांग्रेस पार्टी ने की थी। इस बार फिर से जब संसद सत्र की शुरुआत हो रही है तो कांग्रेस पार्टी की बैठक हो रही है, जिसमें कांग्रेस पार्टी के तमाम जो वरिष्ठ नेता हैं उनकी मौजूदगी रहेगी। कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, जो पूर्व में नेता प्रतिपक्ष हुआ करते थे, अब वो स्वयं कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष हैं। ऐसे में आखिरकार इस बार किन मुद्दों को लेकर कांग्रेस पार्टी सदन में पहुंच रही है, ये देखने वाला होगा, क्योंकि विपक्ष की भूमिका इस बार क्या रहेगी, क्या मुद्दे इस बार विपक्ष के सदन के सत्र में रहेंगे, ये जरूर देखने योग्य होगा।
वैसे लेकिन आमतौर पर अगर नजर डालें कि जैसे विपक्ष घेरने की पूरी तरह से केंद्र को कोशिश करेगी, तो वो कौन से ऐसे मुद्दे होंगे जिन पर केंद्र को घेरते हुए विपक्ष नजर आएगी?
देखिए, इस बार अगर हम बात करें तो महंगाई एक ऐसा मुद्दा है जिस पर पिछली बार भी सदन में जोर आजमाइश देखी गई थी, लेकिन इस बार भी संभावना है कि महंगाई के मुद्दे पर सदन में कहीं ना कहीं जो है कांग्रेस पार्टी जो है जरूर सत्ता पक्ष को घेरती हुई दिखाई देगी, भारतीय जनता पार्टी को घेरती हुई दिखाई देगी।
बिल्कुल
और 2024 में लोकसभा का चुनाव है, तो ऐसे में इस बार का सत्र बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत ऐसे मुद्दे हैं जिन पर सरकार को घेरने की संभावना जताई जा रही है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार चुनाव से पहले ये देखा जाता है कि चाहे विपक्ष हो या सत्ता पक्ष हो, सदन में जो है कहीं ना कहीं जोर आजमाइश जोर हो जाती है, क्योंकि अब बहुत ऐसे बिल हैं जिनको इस बार पास करना है। तो इस बार का जो सत्र है वो बहुत महत्वपूर्ण होगा। विपक्ष के नाते जहां तमाम मुद्दों पर सरकार को घेरने की कोशिश होगी, वहीं सदन में सत्ता पक्ष कोशिश करेगा कि अधिक से अधिक बिलों को पारित करवाया जाए, जिससे आने वाले 2024 के चुनाव में केंद्र सरकार की और भी योजनाएं लोगों तक पहुंच जाएं। अब देखने वाला ये होगा कि आखिरकार इस बार के संसद के सत्र में क्या कुछ रहेगा और किस आधार पर विपक्ष की क्या भूमिका रहेगी और संसद के सदन के पटल पर जो सत्ता पक्ष है उसकी क्या कुछ भूमिका रहेगी। ये तमाम चीजें जब सदन की सत्र की शुरुआत होगी, ये चीजें क्लियर होती हुई दिखाई देंगी।
बिल्कुल, क्योंकि अब जब चीजें सामने आएंगी तब पता चलेगा, क्योंकि अब से कुछ ही देर में जो ये बैठक है उसकी शुरुआत हो जाएगी और तमाम यहाँ पर जो कांग्रेस के दिग्गज नेता है उनके पहुंचने का भी ये सिलसिला शुरू हो जाएगा।
मल्लिकार्जुन खड़गे रहेंगे, संभावना ये जताई जा रही है कि अगर हम बात करें तो राजस्थान के मुख्यमंत्री रहेंगे और भी कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों के रहने की जो संभावना है वो जताई जा रही है। लेकिन आने वाले समय में जिस तरीके से लगातार कांग्रेस पार्टी एक लंबे समय से जो है विपक्ष की भूमिका में है और कांग्रेस पार्टी ने कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो सदन के सत्र में उठाए हैं। पिछली बार हमने देखा कि भारी भरकम हंगामा हुआ और सदन का जो सत्र है वो हंगामे के भेंट चढ़ गया। अब इस बार देखना ही होगा, क्योंकि जब सत्र की शुरुआत होती है तो विपक्ष के साथ।
बिल्कुल, इस बार देखने वाली बात होगी कि कितने बिल पास होते हैं और विपक्ष की कितने अहम भूमिका नजर आएगी। तमाम जानकारी साझा करने के लिए।